हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मॉम्स एंड किट्स फ्रेंड्स विंटर सीजन चल रहा है और ऐसे मौके पे बच्छों की अकसर तबित खराब हो जाती है उन्हें सदी जुकाम बुखार ऐसी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी हो जाती हैं जिससे उन्हें हमें बहुत ज़्यादा स होता है जिसे कि उन्हें कोई साइड एफेक्ट भी नहीं होता है और वो जल्दी ठीक हो जाते हैं तो इसके लिए आज मैं आपको एक तेल बनाना बताऊंगी जिसे हम घर में बहुत ही कम इंग्रीटिंट्स से बना सकते हैं जो बहुत ही फाइदे मंद होता है इसके लिए है मैंने साथ से आठ बादाम आठ से दस लसन की कलियां और एक चमच अजवाइन तीनों चीजों को हमें ले लेना है लेने के बाद हमें बादाम को कूट लेना है बारी कर लेना है और लसन को काट लेना है ताकि जब हम इसे तेल में डालें तो इसका पूरा पूरा असर हमे जो भी इसके benefits हैं वो हमें पूरे-पूरे मिल सके इसलिए हमें ऐसा कर लेना है इसे अब हम एक कडाई में थोड़े बड़े बतन में ही लें ताकि जब हम अपनी चीजों को इसमें डालें तो तेल थोड़ा सा उपर आता है तो उसे थोड़ी सी space रहे तो इसके लिए हमें थो बल्षन को मीडिया माच के ही अब ने थेल को रखें उसमें अब अपनी लखंत को डाल देंगे जो हमने अपना बढाम कूटकर रखा है उसे डाल देंगे सब कुछ हमें बिलकुल मीडिया माच पे ही करना है धीरे धीरे ही होता रहे और जो अजवाइन है उसे भी डाल देंगे इन तीनों चीजों को इसे डालने के बाद धीरे धीरे ही से हम थोड़ा पकने देंगे धीरे रहे पकता रहेगा थोड़ा सा सुनहरा लाल सा हो जाएगा बस उतना ही हमें करना है बहुत ज़्यादा इसे जलाना नहीं है या आधा हुआ हो तो ही बंद कर दें ताकि जो तेल में जो गर्मी होगी उसके अकॉर्डिंग भी वो थोड़ा सा और जादा हो जाएगा जोड़ा सा चलाते रहेंगे जिससे की जो लसन अजवान और बदाम के जो भी बेनेफिट्स हैं वो हमारे तेल में आजाएं सरसों का तेल भी बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द है आप चाहें तो इसकी जगह तिल का तेल भी ले सकते हैं यह देखिए थोड़ी तेर में यह अज़ा सो नहरा हो गया है इसे अब हम बंद करतेंगे गैस को ताकि यह थोड़ा सा और पग जाएगा और ठंडा भी हो जाएगा और जो भी उसका सार है वो तेल में आ जाएगा अब इसे छान लेंगे और इसे छानने के बाद आप एक शीशी में रख लें और जब भी गर्मी बच्चों को मिल सके और ठक के सुला दें ताकि वो आराम कर सके ऐसा करने से यह होगा कि जो भी चीजों की गर्मी है वो बच्चों के अंदर जाएगी और उनकी ठंड़क को दूर करेगी और ठीक हो जाएगे जल्दी ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है त तो प्लीज आप इसे जदा जदा लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें थैंक यू